Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे बायोसुगानरिल tablets के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिकेशन के बेसिक Use के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशन में आप उसको Use कर सकते हैं। साथ ही जानेंगे किस तरह से ये अपना काम करती है, मतलब कि उसका WORKING, उसके Dose क्या होते हैं, Side effects वगैरह क्या होते हैं, सभी को जानेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। कि यहाँ पे जो आप टाइटल स्लाइड में देख रहे हैं कि बायोसुगानरिल की जो इफेक्टिवनेस है तो वो पीठ दर्द में भी Use होता है, सर दर्द वगैरह में भी ये मेडिकेशंस Use की जाती है। फिर जो गठिया जो हम कहते हैं आर्थराइटिस की जो कंडीशन उसमें भी Use किया जाता है, और ऑस्टियोपोरोसिस की जिसके अंदर अस्थियों की काफ़ी दुर्बलता हो जाती है, तो ये सभी के अंदर ये मेडिकेशन Use की जाती है। तो जानते हैं इसके बारे में डिटेल में कि उसका Dose क्या होना चाहिए, Side effects क्या होते हैं और कैसे ये अपना काम करती है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being in PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE, साथों साथ disease and medicine related course PHARMAROCKS के ऐप पर। तो अब आप सीखिए अलग-अलग दवाइयों के बेसिक Use के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindications, वो भी एक साल तक सरल भाषा में, अफोर्डेबल प्राइस में। तो डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन PHARMAROCKS की जो Android एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए बायोसुगानरिल tablets के बारे में। तो ये मेडिकेशन ऐसे क्लास का मेडिकेशन हम कह सकते हैं कि जो एंजाइम्स है और उसके साथ उसके पास है एंटी इन्फ्लामेटरी एक्शन के जो अलग-अलग क्लास होते हैं मेडिकेशंस के। तो बायोसुगानरिल जो है वो एक टाइप का एंजाइम है और एंटी इन्फ्लामेटरी एक्शन है। तो उसके अंदर कौन सा एंजाइम प्रेजेंट है वो मैं आपको बताता हूँ। तो Serratiopeptidase नाम का एंजाइम जो है वो ये फॉर्मुलेशन के अंदर प्रेजेंट है। और उसके मैन्युफैक्चरर्स हम जाने तो वो है Abbott healthcare private limited की। यहाँ पे आप उसका लेबल चेक करो, एबोट का यहाँ पे आप लोगो देख सकते हैं और ये उसका ब्रांड नेम हो गया बायोसुगानरिल। यहाँ में हिंदी में भी यहाँ पे लिखा है बायोसुगानरिल 10 मिलीग्राम के टैबलेट। सेम यही टैबलेट 20 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में भी अवेलेबल होती है, जो एक एंटेरिक कोटेड टैबलेट से कि जिसके अंदर, अ, 40,000 जितने यूनिट्स प्रेजेंट होते हैं और Serratiopeptidase के, और 20 मिलीग्राम का ये टैबलेट यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो एबोट के बारे में मैं आपको बताऊँ तो एबोट फार्मास्यूटिकल या फिर Abbott healthcare private limited एक American multinational medical device and health care company है कि जिसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है तो एबोट पार्क इलिनॉइस के अंदर, अ, यूनाइटेड स्टेट के अंदर उसका प्रेजेंट है।
आगे समझे तो बायोसुगानरिल टैबलेट एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, because यहाँ पे आप देखो और रेड लाइन यहाँ पे लिखी हुई है, लाल लकीर जिसको हम कहते हैं। तो लाल लकीर का मतलब ये होता है कि प्रॉपर आपको हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही अंडर मेडिकल सुपरविजन ही प्रॉपर Use करनी चाहिए। और यहाँ पे आर एक्स भी आप जो है वो देख सकते हैं। तो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन हो गया ये आर एक्स ओनली मेडिकेशन। और ये एक एंजाइम है कि जिसके पास एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन है। तो एंटी इन्फ्लेमेटरी का मतलब ये होता है कि ये मेडिकेशंस लेने के बाद सूजन जो है वो कम होती है और, और सूजन के कारण होने वाला जो पेन है उसको भी ये ट्रीट करेगा और साथों साथ जो इन्फ्लेमेशन की जो कंडीशन है, सूजन की जो कंडीशन है, जो स्वेलिंग हो जाती है वगैरह को ये ट्रीट करेगा। फिर ये मेडिकेशन जो है वो बहुत सारे अलग अलग इन्फ्लामेशन से जुड़े जो बीमारियां होती है कि ऐसी बीमारी कि जिसके अंदर सेंटर में सूजन है और सूजन के कारण होने वाले अलग अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर और उनके कारण होने वाले दर्द को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो Use की जाती है। आगे समझते हैं कि Serratiopeptidase क्या है। तो ये एक एंजाइम है, वो तो हमें पता चल गया, पर ये एंजाइम को जो नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया होते हैं, एंटेरोबैक्टीरिया कि जिसको सेराटिया ई फिफ्टीन कहा जाता है, कि जो सिल्क वॉर्म्स के अंदर पाए जाते हैं, तो उसमें से ये Serratiopeptidase एंजाइम जो है वो आइसोलेट किया जाता है। और आगे उसके बारे में आपको और डिटेल बताऊँ तो ये जो एक एंजाइम है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिल्क वॉर्म जो होते हैं ये, कि जिसको बॉम्बिक्स मोरी कहा जाता है। तो सबसे पहले 1916 के अंदर उनको आइसोलेट किया गया था बॉम्बिक्स मोरी की जो सिल्क वॉर्म होते हैं उनके इंटेस्टाइन में से। और ये जो एंजाइम जो है वो प्रेजेंट होता है सिल्क वॉर्म्स के अंदर कि जो हेल्प करता है उनको, जो कोकुन्स होते हैं उनको डिसॉल्व करने में हेल्प करता है। फिर उसके ऊपर और भी जो स्टडीज़ वगैरह हुई और रिसर्च वगैरह हुई तो उसमें से आगे जो सेराटिया ए फिफ्टीन बैक्टीरिया जो है कि उनके जो कल्चर्स होते हैं उसमें से उसको प्यूरिफाई करके जो है जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है Serratiopeptidase के। और उसके पास जब एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन होने के कारण अलग अलग मेडिकल कंडीशन में Use किया जाता है, जैसे कि useful in treatment of painful conditions, कि जहाँ पे सेंटर में दर्द है, सूजन है, तो ऐसी कुछ कंडीशंस जैसे कि बैक पेन, मतलब कि आपको जो पीठ के अंदर दर्द होता है, यहाँ पे पीछे दर्द होता है, कमर दर्द वगैरह जैसे होते हैं, तो उसमें ये मेडिकेशन जो है वो Use की जा सकती है। सेकंड हम देखें तो जो ऑस्टियोआर्थराइटिस की जो कंडीशन, कि जो नॉर्मल जो हमारे बोन और ये रूमेटॉइड आर्थराइटिस या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस के जिसको गठिया रोग कहते हैं, वात रोग भी हम कहते हैं, तो उसके इलाज में भी यूज़फुल है। तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस दोनों के अंदर फिर जो हमारी अस्थियों की निर्बलता हो जाती है काफ़ी, मतलब कि मेडिकल टर्म में उसको ऑस्टियोपोरोसिस या फिर अस्थियों की दुर्बलता भी कहा जाता है। काफ़ी वीक हो जाते हैं कि जो हेल्दी बोन इस तरह से होते हैं, जबकि ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर बोन्स के अंदर जो पोर जो है वो ज़्यादा बन जाते हैं, जिसके कारण उसकी जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है, कि जिसको हम कहते हैं कि काफ़ी दुर्बल हो जाते हैं, काफ़ी वीक हो जाते हैं हमारे बोन्स। तो ऐसे कंडीशन में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। और फाइब्रोमायोग्लिया की कंडीशंस में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है कि जिसके अंदर जो हम कहें कि मस्कुलोस्केलेटल पेन, कि मसल्स के अंदर भी पेन हो रहा है, स्केलेटन्स मतलब कि बोन्स को भी पॉइंट पेन हो रहा है, तो वो कंडीशन को ठीक करता है ये मेडिकेशन की। यहाँ पे आप देखो कि जो आपके नॉर्मल बोन्स है और उनके अंदर रहा ये जो जॉइंट्स होते हैं उसके ये प्रॉपर ये साइनोवियल जॉइंट्स के जो बोन्स के अंदर होते हैं। अब वहीं पे जब किसी बीमारी के कारण सूजन हो जाती है तो इस तरह की पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको रूमेटॉइड आर्थराइटिस के सिंपली गठिया रोग भी उसको कहा जाता है, वात रोग भी कहते हैं। तो आर्थराइटिस के इलाज में भी ये यूज़फुल की जाता है। फिर जो इस तरह से हमारे बोन हेल्दी होते हैं और वो हो हेल्दी बोन आने जा, आगे जाके ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर कन्वर्ट होते हैं, मतलब कि ये बोन काफ़ी दुर्बल हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं। कि यहाँ पे जो पोर है उसके कंपेयर में आप यहाँ पे देखो तो पोर जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं, तो उसके कारण बोन जो है वो काफ़ी पोरस हो जाते हैं और काफ़ी वीक हो जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में ये यूज़फुल है। फिर एक ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर पेन होता है, नमनेस फील होता है, मतलब कि सेंसेशंस कम होना, टिंगलिंग जैसा फील होना कि कंपारी आ रही है आपको, और वीकनेस फील होती है आपके हाथ या फिर आपके व्रिस्ट के अंदर की, जहाँ पे आप घड़ी पहनते हैं या फिर आपका जो हाथ का बाकी, जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर कहा जाता है कार्पल टनल सिंड्रोम। तो ये सिंड्रोम के अंदर जिन लोगों को काफ़ी वहाँ पे पेनफुल कंडीशंस प्रोड्यूस होती है, दर्द होता है, सूजन होता है, तो वो सभी को ठीक करता है ये मेडिकेशन। फिर जो माइग्रेन हेडेक होता है कि जो सर दर्द होता है और काफ़ी माइग्रेन टाइप का हेडेक हो जाता है, तो उसमें भी ये यूज़फुल है। टेंशन के कारण होने वाले हेडेक को भी ये ठीक करता है। किडनी स्टोन के दौरान जो आपको काफ़ी पेन होता है या फिर जो यूरिनरी ट्रैक के अंदर कई बार सूजन वगैरह देखने को मिलती है, तो उसको भी कम करता है और पेन को कम करता है। ये बायोसुगानरिल का टैबलेट बॉडी पेन में भी यूज़फुल साबित होता है। तो ये दस ऐसी मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर ये बेसिकली जो है वो यूज़ की जाती है। वर्किंग के अंदर हम देखें तो मेन इसकी मैकेनिज्म है एंटी इन्फ्लेमेटरी, कि एंटी इन्फ्लेमेटरी के तौर पे ये सबसे ज़्यादा जो है वो अपनी इफेक्ट देता है। फिर एनाल्जेसिक मतलब कि पेन जो है वो आपका कम करता है, और फाइब्रिनोलाइटिक के तौर पे भी काम करता है, एंटीबैक्टीरियल के तौर पे भी वो काम करता है। तो ये मेडिकेशंस क्या करती है, स्पेशली रेगुलेट करती है इन्फ्लामेटरी जो साइटोकाइंस होते हैं और उनके कारण जो होने वाले जो इश्यूज है उसको कम करती है। और ये क्या करता है, सेल एडेशंस को मॉडिफाई करते हैं, जिसके कारण जो इन्फ्लेमेटरी सेल्स जो होते हैं उनकी इफ़ेक्ट कम होती जाती है, जिसके कारण आपका जो इन्फ्लेमेशन जिस साइड पे हुआ है वो धीरे धीरे कम होता जाता है। आगे समझे तो इसकी स्ट्रेंथ दो टाइप की है, एक 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, दूसरा 20 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। तो दो स्ट्रेंथ अवेलेबल है, एक 10 मिलीग्राम एंड 20 मिलीग्राम। तो यहाँ पे आप देखो उसके लेबल के ऊपर शेड्यूल एच ड्रग लिखा है कि Warning लिखी है खास कि to be sold by retail on prescription of a registered medical practice. मतलब कि आपको जब उसको रिटेल में बेचनी है तो प्रॉपर आपको प्रिस्क्रिप्शन लेना है रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स का। तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही यहाँ पे रेड लाइन भी आ गई, तो प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ ही उसको Use करने हैं। तो 20 मिलीग्राम का यहाँ पे आप देख सकते हैं, एज वेल एज ये 10 मिलीग्राम वाला कंटेनर का Serratiopeptidase एज पर आईपी की इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू बनती है। एबॉट का यहाँ पे आप लोगो देख सकते हैं। और आगे समझे उसके Dose के बारे में, तो रेगुलर एडल्ट Dose होता है Serratiopeptidase का 10 से लेकर और 10 मिलीग्राम जितना दिन में 3 बार। तो अगर आप ये 10 मिलीग्राम वाला समझो कि टैबलेट Use करते हैं बायोसुगानरिल का, तो आप जो है वो दिन में 3 बार जो है वो उसको ले सकते हैं मैक्सिमम। और 20 मिलीग्राम वाला लेते हैं तो आप दिन में एक बार लीजिए या फिर ज़्यादा से ज़्यादा उसको 2 बार ले सकते हैं। डेली Dose उसका होता है 15 से लेकर 60 मिलीग्राम जितना पर डे। तो अगर कंडीशंस और ज़्यादा ख़राब है तो उस वक्त पेशेंट जो 20 एम जी के जो टैबलेट है उसको दिन में 3 बार भी जो है वो ले सकते हैं। पर ज़रूरत पड़ने पर स्पेशली ऐसे ही आदत लगे कि आप लोअर Dose से स्टार्ट करें और 20 एम जी को टी I D के बजाय 20 एम जी को बी डी दिन में 2 बार Use करके, जिससे 40 मिलीग्राम जितना Dose आपको दिन में मिलेगा। और दो टैबलेट्स के बीच में एटलीस्ट 20 मिलीग्राम का Use कर रहे हैं तो 12 आवर का डिफरेंस रखिए, और समझे कि 10 मिलीग्राम का Use कर रहे हैं और वो भी दिन में 3 बार, तो 8 आवर का टाइम डिफरेंस जो है वो सभी Dose के बीच में जो है वो आपको रखना चाहिए कि जिस तरह से प्रॉपर 24 आवर्स के अंदर 3 Dose जो है वो पेशेंट ले सके। फिर दो घंटे के बाद लेना है आपको खाना खाने के बाद, take it after two hours of meal, मतलब कि जो खाना खाते हैं उसके दो घंटे बाद लेनी चाहिए। एंड एक से दो वीक तक जो है वो आप ले सकते हैं। एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट के तौर पे ये काम करेगा। और अप टू फोर वीक भी आप उसको ले सकते हैं एज अ म्यूकोलाइटिक एजेंट।
आगे समझते हैं उसके कुछ Side effect के बायोसुगानरिल क्या Side effect कर सकते हैं। तो कुछ लोग जो है वो नोजिया वॉमिटिंग जैसा जो है वो फील करते हैं ये मेडिकेशंस के लेने के बाद, कि जैसे उल्टी हो जाना, उबासी आना, जी मचलना जैसे कंडीशन, स्टमक पेन, कुछ लोगों को सर पेट में दर्द जैसे कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। स्किन के ऊपर कुछ लोगों को रिएक्शंस हो जाते हैं कि अगर उनको इसकी एलर्जी है, तो ये खास ध्यान रखना है कि अगर किसी को एलर्जी हो जाती है, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है Serratiopeptidase से, तो ये मेडिकेशंस लेना बंद कर दे। कुछ लोगों को मसल एंड जॉइंट पेन जैसा फील करते हैं, पुअर एपेटाइट हो जाती है, कुछ लोग कॉफ के भी कंप्लेन करते हैं एंड ब्लड क्लोटिंग कई बार आपका डिस्टर्ब हो जाता है ये मेडिकेशन के कारण। तो ये कुछ उसके Side effect. इसलिए जो आर एक्स ओनली मेडिकेशन है कि अगर दूसरे मेडिकेशंस काम नहीं कर रहे एंटी इन्फ्लेमेटरी, तब ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। एंड अगर दूसरे मेडिकेशन से आपको एलर्जी हो जाती है और इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तो ये मेडिकेशन जो है आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स कंटिन्यू रखते हैं। Warning समझे तो ये मेडिकेशंस को कभी भी ब्लड थिनर्स के साथ नहीं लेने की, जैसे कि वारफेरिन एंड एस्पिरिन की जो हमारे खून को, हमारे ब्लड को पतला करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, तो उनके साथ ये मेडिकेशन कभी भी ना लें। सेकंड, अगर आपको ब्लड क्लोटिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ये मेडिकेशंस ला लें, because Serratiopeptidase क्या कर सकता है, ब्लड क्लोटिंग के अंदर डिस्टर्बेंस पैदा करता है। तो अगर ऑलरेडी आपको ऐसे प्रॉब्लम है क्लोटिंग रिलेटेड तो कभी भी बायोसुगानरिल को Use ना करें। तीसरी कंडीशन कि अगर आपकी कोई सर्जरी प्लान है, कि शेड्यूल सर्जरी है, मतलब कि कोई भी सर्जरी आपकी प्लान की गई है, तो एटलीस्ट उसके दो वीक पहले ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दे। कि फॉर एग्जांपल आपकी सर्जरी समझो कि 28 तारीख को है, तो उससे एटलीस्ट दो वीक पहले, मतलब कि सात तारीख से ही उसको लेना जो है वो बंद कर दे। कि उसके बाद जो दो वीक आने वाले हैं कि सात या फिर चौदह तारीख के बाद उसको जो है वो लेना बंद कर दे। सो ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन वीक पहले आप उसको बंद करोगे तो वो आपके लिए ठीक रहेगा कि जिससे कोई क्लोटिंग रिलेटेड प्रॉब्लम जो है वो ना हो अगर सर्जरी होती है तो। तीसरा हम देखें तो Serratiopeptidase जो है वो इंटरफेयर करता है ब्लड क्लोटिंग के साथ, तो ये आपको खास ध्यान रखने के सर्जरी के दो वीक पहले बंद कर दे। एंड इंक्रीज़ करवा सकता है ब्लीडिंग और सर्जरी के दौरान भी और सर्जरी के बाद भी, तो इसी के कारण उसको सर्जरी के दो वीक पहले से ही लेना बंद कर देनी चाहिए। तो इस तरह से जैसे हमने ये बायोसुगानरिल के बारे में सीखा, Serratiopeptidase के बारे में सीखा, सीखे और ऐसे ही बहुत सारे मेडिकेशंस के BASIC USE, उनके Dose, Side effect, Warning सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर कि जहाँ पे उसके एक्सेस कर सकते हैं पीडीएफ को, पीपीटीज को एंड वीडियो लेक्चर्स को अफोर्डेबल प्राइस में।
तो अगर आपके पास Android फ़ोन है तो Android app डाउनलोड करें iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। ये नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप जो है वो लिंक पा सकते हैं कोर्स की, और, और डायरेक्टली Android app डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पर से, ऐप स्टोर पे भी मिल जाएगी। लिंक्स हमने जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दिए, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर से चेक करें। Good luck and all the best.